हाई गाइस आज मैं देखाने जा रही हूं एक कार्ण पोस्ट की सोकेश अलमारी चलिए शुरू करने के पहले मैं बता देती हूं कि मेरे वीडियो को लाइक श्यार और कामेंट जरूर करिए मेरे अलमारी करने के लिए डामबो के चोटे चोटे पीसेज लगेगे मुझे शीक्स पीसेज लगेगे और बिक साइज के फोर पीसेज लगेंगे अब मैं एक पेंट से हर कोने पर मार्क कर लूँगी जिससे इस पेंबो के पीसेज को लगने के बहुती आसन हो जाए अब मार्क के चोटे चोटे चीबते कर दूँगी फिर उस पीसेज को में लागा कर देखाती हूँ यहाँ पे यह देखिये हो गया अब इस हर कोने पर में ओल नेकर अच्छे से बांद दूँगी दूँगी देखिये हैं मैंने उल्ड दे लिया इसे बांद के देखाती हूँ हो गया इसे हार कोने को मैं बांद दे उत्ती हूँ फिर देखाती हूँ यह देखे हो गया अब मैं सुई धाकर लेकर इसे और भी मजबूत कर देती हूँ इसे बांद के देखाती हूँ यह देखाती हूँ यह देखाती हूँ यह देखिए मैंने इसे टाइट कर दिया इसे ही हार को नेवर कर देती हूँ यह देखिए हो गया अब मैं 8.5 इंचीज और 9 इंचीज के 2 पीचेज कागच के टुक्रे लूँगी यह देखिए अब इसको मैं मर्बल पेपर से अब इसको मैं मर्बल पेपर से अच्छी तारा से चिपका दूँगी दो को यह देखिए अब इसमें और हर एक कुने फर यह चिपका देती हूँ फिर इसे गम लेकर इसे चिपका देती हूँ मुखणा दिखा दे मूँ दिखाई में तुलेले मेरी जात देखने को तुझ को मचल गया यह दिल हादों से मेरी निकल गया यह दिल यह देखिए हो गया अब मैं पूरे राउंड को पूरे बॉक्स को मार्वेज़ पर से चिपका दिया यह देखिए ऐसे ही मैंने बहुत सारे फ्लावर काट करके इसके ओफर चिपका देती हूँ जिससे इसका लूक और भी ज़्यादा खुपसरत लगे भी आसा मेंने जया दिल हाथों से मेरे निकल गया ये दिल हाथों से मेरे निकल गया ये दिल आदेके है को गया ए vis अब मैं यहाँ पर लॉक करूंगी ऐसे ही मैंने एक लिया और इसमें छोटे से छेट कर दिया यह देखिए इसे में अटक दिया अब मैं काम दोंगी जिस और भी मजबुत हो जाए अब इसे लगाने के लिए मैं एक सुई धागा लेग लूँगी और मोती लूँगी फिर इसे एक एक करके मोती को गात लूँगी इसे इसका लूँग भी और ज़्यादा कुछ रख लागेगी और इसे बहुत अच्छे से लागाना भी जाए इसे बादा अच्छे से लूँग अच्छेश रख लूँगी जाए अब इसे स्कूल टेनल के बाद इसके साथ अच्छे से नोट लगा लूंगी यह देखिए ऐसे बहुत अच्छे से कर सके नोट लगा यह बरना यह खोल जाएगी यह देखिए हो गया हमरा अलमारी रेडी है अब इसमें जो चाहें रख सकते हैं में इसमें बटर बॉक्स सब्केश सकती हूँ मैंने वीडियो अच्छे लगी तो इसको लाइक श्यार एंड कमेंट जरू करिये थैंक्यू बाइबाई यह बाइबाई झाल झाल